नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके लिए एक और नई जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो चुके हैं। यदि आप एक पेंशन धारक हैं, जैसे कि विधवा पेंशन योजना का लाभ लेते हैं, divyang pension योजना का लाभ लेते हैं, या फिर दोस्तों बुजुर्ग पेंशन योजना का लाभ लेते हैं, अगर आपकी कोई एक पेंशन बनी हुई है और आप सरकार से किसी का भी एक पेंशन का लाभ ले रहे हैं, तो आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार ने 2 गुना पेंशन बढ़ा दी गई है। अब आपको जो पेंशन मिलने वाली है वह तीन हज़ार रुपये पेंशन मिलने वाली है। दोस्तों इसी बीच कुछ ऐसे पेंशन धारक है जिनकी पेंशन बैंक खाते में नहीं पहुंच रही है, उनकी पेंशन किस्तें रुकी हुई हैं, कैसे वे प्राप्त कर सकते हैं, संपूर्ण जानकारी डिटेल वाइज में हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको सभी जानकारी step by step detail wise में बताते हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा समाज कल्याण विभाग की तरफ से सभी पेंशन लाभार्थियों के लिए एक बड़ा अपडेट जारी किया गया है। प्रदेश सरकार ने प्रदेश सरकार के अंतर्गत दिव्यांग, विधवा, बुजुर्ग सभी पेंशन लाभार्थियों की पहले पेंशन दोस्तों एक हज़ार पाँच सौ रुपये तिमाही पेंशन दी जाती थी, जिसे अब डबल कर दिया गया है, यानी कि एक हज़ार रुपये प्रति माह के हिसाब से जो आपको तिमाही पेंशन दी जा रही है वह तीन हज़ार रुपये दी जा रही है। लेकिन divyang pension योजना के अंतर्गत तिमाही प्रति माह पेंशन लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र की जाती है, यानी कि जो दिव्यांग व्यक्ति हैं, कुष्ठ अवस्था पेंशन धारक हैं, उन्हें हर महीने पेंशन तीन हज़ार रुपये दी जाती है। विधवा और बुजुर्ग पेंशन लाभार्थियों को तीन हज़ार रुपये पेंशन दी जाती है, लेकिन दोस्तों तिमाही पेंशन इन्हें यहाँ पर दी जाती है। अब आपकी जानकारी के लिए बता दें कि तीन हज़ार रुपये पेंशन दिव्यांग, विधवा, बुजुर्ग लाभार्थियों में से केवल जिन पेंशन लाभार्थियों ने अपनी पेंशन का ई के वाई सी बैंक खाते का सत्यापन करा लिया है, उन्हीं के बैंक खाते में जुलाई के महीने में कभी भी सरकार पेंशन ट्रांसफ़र कर सकती है। जिन पेंशन लाभार्थियों ने अभी तक अपनी पेंशन और बैंक अकाउंट का दोस्तों पेंशन का तो ई के वाई सी और बैंक खाते का सत्यापन अभी तक नहीं कराया, तो उनके बैंक खाते में पेंशन का तीन हज़ार रुपये ट्रांसफ़र सरकार द्वारा नहीं किए जाएंगे। दोस्तों पेंशन का ई के वाई सी कराने के लिए आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, प्लस आपका मोबाइल नंबर होना चाहिए। यह दोनों दस्तावेज आप नज़दीकी सी एस सी सेंटर पर लेकर चल जाइए, वहाँ पर आपका पेंशन का ई के वाई सी पूरा हो जाएगा। और बैंक सत्यापन के लिए आपका आधार कार्ड होना चाहिए आपके पास, प्लस आपका पैन कार्ड और प्लस जो तीसरा दस्तावेज है वह आपका मोबाइल नंबर होने चाहिए। यह तीनों दस्तावेज आप अपने जिस बैंक में आपकी पेंशन आती है उस बैंक खाते से अपना यह तीनों दस्तावेज लिंक जरूर करा दीजिए, ताकि लिंक कराना इसलिए ज़रूरी है ताकि समाज कल्याण विभाग द्वारा आपके बैंक खाते को अप्रूवल दी जाए और जब अप्रूवल आपका कंप्लीट हो जाता है सरकार द्वारा, जब कभी भी पेंशन ट्रांसफ़र की जाएगी जुलाई के महीने में, तो आपको भी यह लाभ मिल सके। यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि कई लाख ऐसे पेंशन लाभार्थी हैं जिन्होंने अभी तक अपनी पेंशन का ई के वाई सी पूरा नहीं कराया है, इसीलिए सरकार पेंशन ट्रांसफ़र करने में देरी कर रही है। अब दोस्तों यहाँ पर एक सबसे बड़ा कारण ये भी है कि अभी तक पेंशन बैंक खाते में नहीं पहुँच रही है। दोस्तों यहाँ पर कुछ ऐसे पेंशन लाभार्थी हैं जिनके तीन महीने की, छः महीने की, सात महीने की पेंशन किस्तें रुकी हुई है। दोस्तों जिनकी एक भी किस्त प्राप्त नहीं हुई है तो दोस्तों उन्हें अपनी पेंशन के लिए दोबारा से आवेदन कराना होगा। लेकिन अगर बीच में किसी की भी एक दो पेंशन आ रही है तो दोस्तों अब उन्हें आकर अपनी पेंशन का ई के वाई सी और बैंक खाते का सत्यापन करा लेना होगा। और साथ ही जिन पेंशन लाभार्थियों में दस्तावेजों में गलती और जैसे कि नाम में माता यानी माता माता के नाम में या पिता के नाम में, एड्रेस में या आपके नाम में, जैसे राहुल का राहिल हो गया है, मात्राओं में गलतियां हो रही है, तो दोस्तों ऐसे आप जन सुविधा यानी कि सी एस सी सेंटर पर जाकर ये अपनी पेंशन में सुधार करा सकते हैं। सुधार कराने के लिए आपके जो पेंशन का रजिस्ट्रेशन संख्या आपके पास होना चाहिए, आपका मोबाइल नंबर, आपका बैंक खाता, दोस्तों यह सभी दस्तावेज आपके पास होने चाहिए, तभी आप अपनी पेंशन का जो यानी कि संशोधन करा सकते हैं। संशोधन कराने के बाद दोस्तों जैसे ही आप कार्य सफलतापूर्वक हो जाता है फिर आपको भी पेंशन का लाभ दे दिया जाएगा। आज की इस वीडियो में बड़ी अपडेट में हमने आपको बता दिया कि आप अपनी पेंशन का ई के वाई सी कैसे करा सकते हैं, बैंक खाते का सत्यापन कैसे करा सकते हैं और जिन पेंशन लाभार्थियों की पेंशन आवेदन फार्म में गलतियां हो रही है वे कैसे संशोधन कर सकते हैं। और दोस्तों चौथा जो हमने आपको बताया है कि सरकार द्वारा यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा सभी पेंशन लाभार्थियों को तीन हज़ार रुपये पेंशन यहाँ पर दी जा रही है। दोस्तों सभी जानकारी हमने आपको इस वीडियो के अंदर बता दी है। यदि फिर भी जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।